नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। पॉल पेरी नाम के एक मतलब थेरेपिस्ट है दोस्तों, उनके केसेस में से आज हमने ये कहानी ली है। ये जो कहानी है पहले भी मैंने आपके सामने रखी थी, लेकिन दोस्तों कुछ ऐसी बातें जो होते हैं हम सबके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं और जो लोग नए जुड़े हैं उनको वो शायद मतलब उन तक वो अब तक पहुँची नहीं होगी, इसलिए मैं फिर से आपके सामने रखता हूँ। ये कहानी कुछ इस तरीके से है दोस्तों कि एक इंसान ने अपने भाई को मतलब खोया था और उसके भाई ने दोस्तों सुसाइड किया था और अपने भाई को लेकर वो बहुत ही ज़्यादा दुख में जी रहा था कि अगर मेरे भाई को कुछ दुख था तो उसने मुझे कहना चाहिए था, उसने आखिर ऐसे क्यों किया, मैं उसको मतलब सारी चीज़ों से मदद करने की कोशिश करता, मैं हमेशा उसका एक मतलब हमसाया बन के रहता, उसने आखिर ऐसे क्यों किया, आज मेरे माता पिता उसके लिए कितने दुखी है उसको समझना चाहिए था। तो इन सारी चीज़ों को लेकर वो बार बार मतलब एकदम डिस्टर्ब हो रहा था। और उसके बाद दोस्तों उसको पास्ट लाइफ रिग्रेशन के बारे में पता चला और उसने अपना पास्ट लाइफ रिग्रेशन किया और उस पास्ट लाइफ रिग्रेशन में दोस्तों उसको जो दिखा उससे पूरी तरीके से वो चौंक गया। उसने एक थोड़ा सा मतलब सोचा था कि मुझे ये दिखेगा वो दिखेगा, लेकिन एक अलग ही चीज़ उसको पीएलआर में दिखी। उसने ये देखा दोस्तों कि बहुत सारे जन्मों से मतलब इसके पहले जो सात आठ जन्म उसने लिए थे उन सारे जन्मों में इसने खुद ने सुसाइड किया था, सोचिए। और उसके बाद दोस्तों वो एकदम चौंक गया और उसने ये सोचा कि आखिर ऐसा मैंने क्यों किया। और उसके बाद दोस्तों उसको कुछ ऐसे जवाब मिले पीएलआर में, उसको इस तरीके से जवाब मिले कि ये जो दुख है उसके जीवन में वो इसलिए उसने चुनाव किया था ताकि वो ये समझ पाए कि सुसाइड करने के बाद इंसान तो चला जाता है लेकिन उसके परिवार पर आखिर क्या बीतती है। जैसे आज ये अपने भाई की वजह से खुद दुखी है, उसके माता पिता उसके लिए दुखी है, तो ऐसे जो दुख है उसका वो खुद सामना करे और उसको पता चले कि इंसान सुसाइड करके चला जाता है लेकिन उसके बाद उसका जो परिवार है वो कितना दुख में जीता है। तो इस इन सारी चीज़ों के बारे में उसको पता चले ना, इसलिए उसके सामने इस जीवन में वैसा दुख आया था क्योंकि ये अगले फिर से किसी भी जन्म में ऐसा कोई भी कदम ना उठाए। तो इस तरीके से उसको बातें पता चली। उस तो पहले मतलब अपने भाई को दोष दे रहा था सारी चीज़ों के लिए, लेकिन अब तो वो मतलब अपने आप को इस बार सबसे बड़ा जिम्मेदार समझ रहा था कि आखिर मैंने मतलब उस जीवन में अपने माता पिता हो, उसके करीबी लोग हो, उसकी पत्नी हो या फिर और भी उसके बच्चे हो समझो, तो उनको उसने कितने दुख में डाला होगा, ऐसे सोचकर उसको बहुत ज़्यादा दुख लगा। और उसके बाद उसने मन में यही ठाना कि मेरे जीवन में चाहे कुछ भी हो जाए, मैं ऐसा का जो कदम है वो अपने जीवन में कभी भी नहीं उठाऊंगा। ये जो बात है दोस्तों हम सबके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बहुत बार हम ऐसे ही सोचते हैं जैसे किसी एक मतलब एक कोई बच्चा है वो यही सोचता है मुझे जीना नहीं है, लेकिन उसके बाद उसके माता पिता पर क्या गुजरेगी सोचिए। इंसान सुसाइड करेगा बाद में उसके आत्मा को दुख होगा वगैरह, ये सारी चीज़ें तो होने ही वाली है, लेकिन जब मतलब जिंदा है उसके परिवार वाले वो आखिर क्या करेंगे आप सोचिए। तो ऐसी चीज़ों से दोस्तों हम यही सीख सकते हैं कि अपने जीवन में जितना भी दुख है हमें ऐसा कोई भी कदम नहीं उठाना जिससे हमें भी कल मतलब फ्यूचर में दुखी होगा और हमारे परिवार दोस्तों कहीं ना कहीं एक ज़िंदा लाश बन के रहेगा, उनके आंखों से मतलब कहीं ना कहीं खून के आंसू रहे मतलब निकलेंगे। ऐसा कोई भी हमें कदम अपने जीवन में नहीं उठाना, हमें जीवन में आगे आगे बढ़ने की कोशिश करनी होगी। बहुत सारे लोगों ने मतलब खुद कही है बातें कि उनके जीवन में इतना दुख था कि आगे उनके साथ कुछ अच्छा होगा ऐसे उन्होंने सोचा भी नहीं था, लेकिन धीरे धीरे उनके जीवन में कुछ ऐसी अच्छी बातें हुई कि वो उनको मतलब यकीन नहीं हुआ कि अरे मैं मतलब पहले क्या सोच रहा था और आज मेरी कितनी अच्छी ज़िंदगी है।
तो आपके जीवन में भी ऐसा ज़रूर पल एक आएगा दोस्तों जहाँ पर आप शांति से समाधान से जी पाएंगे। लेकिन आप कभी भी दोस्तों ऐसा बुरा कदम मत उठाना। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपने किसी अपने को खोया है और अगर आप किसी जेन्युइन भरोसेमंद थेरेपिस्ट की तलाश कर रहे जो आपके अपनों के संदेश आपको दे सके, तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। हम जितना हो सके आपको किसी अच्छे थेरेपिस्ट के बारे में बताने की कोशिश करेंगे जो आपको बहुत ही अच्छे से संदेश दे और आप अपने जीवन में आगे बढ़ पाए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।